प्रद्यूमन मामले पर हर्याना के मंत्री राउ नर्बीर सिंग का बयान आरोपी छात्र के परिवार से मेरा कोई लेना दिना नहीं है मैंने सीबियाई जांच के लिए कोई अडंगा नहीं लगाया विपक्ष के आरोपों को बताया राजनेतिक साजिश प्रद्यूमन मामले में पूरवसीयम भुपेंदर सिंग घुड़ा ने खटर सरकार पर साधा निशाना जाच के मामले में गंभीर नहीं सरकार खटर सरकार का लचर रवया आया सामने हरियाना के रोहतक की सुनारिया जेल में साथ भी यौन शोशन मामले में 20 साल की सजा काट रहे राम रहीम को अनेक प्रकार के सुविधाई मिलने के मामले में डेरा सच्चा सौधा के पूर विसाध हूँ गुर्दास सिंग तूर ने कड़ी प्रतिक्रिया जाहिर की गुर्दास सिंग तूर ने कहा कि राम रहीम के साथ भी दूसरे कैदियों जैसा ही बरताव होना चाहिए और अगर उनको जेल में सुविधाई मिल रही है तो इस मामले में जस्ताहप को जांच करवानी चाहिए राई स्पोर्ट्स स्कूल में इलेक्ट्रोनिक सामान की खरीद फरोग्त में हुई गड़बडियों की जांच की मांग को लेकर कॉंग्रिस विधायक जैतीर्त दहिया ने हर्यान के राजपाल कप्तान सिंग सुलंकी को लिखा पत्र दहिया ने लगाया आरोप की राई स्पोर्ट्स स्कूल में इलेक्ट्रोनिक समान की खरीद फरोग्त पर क्याग ने भी सवाल उठाए हैं उन्होंने राजपाल से मांग की है कि इस मामले में उचित कारवाई करे हर्यान के स्वासिमंद्री अनिलविज ने पूर्व मुख्यमंद्री हुड़ा पर साधा निशाना साधी अनिलविज ने जाट समुदाय पर भी निशाना साधा पूर्व मुख्यमंत्री भुपेंद सिंग हुड़ा दुआरा खटत सरकार पर घोटाले के लगाए गए आरूपों को नकारते हुए विज ने कहा कि हमने तो नहीं सुना कि कोई घोटाला हुआ हो लेकिन पूर्व की हुटा सरकार में CLU, भर्ती और नौकरी कान रोज सुनने को मिल से थे प्रदूशन लगातार खत्रे के निशान से आगे बढ़ रहा है इसके बावजूद फत्याबाद में किसानों ने कई जगाहों पर पराली को जलाया पराली जलाने से बिगडे हालात विजबिल्टी हुई शूनने बढ़ती दुन की वज़ा से लगाता सड़क हाथ से बढ़ रही है अमबाला दिल्ली नैशनल हाईवे पर हिमाचल पत परिवहन निगम के कुलू डीपो की बस एक प्रक से जा टकराई हाथ से में बस चालक की मौत और बस का कंड़क्टर खायल पुलिस शब को पोस्माटम के लिए भेज कर कारवाई में चुटी